सभी Swayam Sahayta Samuh की दीदियों का आज के हमारे इस नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी के लिए खुशखबरी है। जी हाँ, Swayam Sahayta Samuh में आ गई हैं I P R P की नौकरी एक बार फिर से। जी हाँ, पिछली वीडियो मैंने आप लोगों के लिए बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि C L F book keeper की नौकरी के आवेदन हो रहे हैं। तो इस टाइम पर C L F book keeper की नौकरी के आवेदन हो रहे हैं, प्लस I P R P के पद भी आ गए हैं। I P R P के पद पर भी आवेदन शुरू हो गया है। I P R P के बारे में यदि आपको जानकारी नहीं है तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लीजिएगा, और यदि आपको I P R P के बारे में जानकारी और अधिक भी चाहिए तो चैनल पर हमारे पहले से भी और वीडियो अपलोड है I P R P के कार्य के बारे में, मानदेय के बारे में, तो वो वीडियो भी जरूर देखिएगा। लिंक ऊपर आई बटन में, लास्ट में एंड स्क्रीन पर लगा ही देंगे, डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, देख लीजिएगा। लेकिन इस वीडियो में हम आपको बताएंगे I P R P के पद पर आवेदन किस जिले में हो रहे हैं और कहां पर हो रहे हैं, और साथ ही I P R P का कार्य क्या होता है, फुल फॉर्म क्या होती है, कितना मानदेय मिलता है, किस प्रकार से चयन होता है, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मिल जाएगी। चलिए एंड तक बने रहिएगा, अच्छे से वॉच कीजिएगा, फुल जानकारी लीजिएगा। वीडियो शुरू करते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर करके जाइएगा, और साथ ही चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके सबसे ऊपर ऑल वाले बेल आइकन को भी जरूर से प्रेस कर लीजिएगा। इससे आपको ही फ़ायदा मिलेगा कि जैसे ही कोई भी मैं नई वीडियो अपलोड करूंगी सबसे पहले आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन जाएगा और सबसे पहले आप उसको देख पाएंगी। जो मैसेज हमें मिला है वो भी मैं आपको स्क्रीन पर अभी दिखाऊंगी, उसमें लिखा है I P R P की आवेदन के लिए। सबसे पहले मैं आपको I P R P की फुल फॉर्म बता देती हूँ। I P R P की full form internal professional resource person होती है, ठीक है। ये भी एक कैडर ही है, तो कैडर ही जितने भी होती हैं, सखियाँ जो भी समूह में हैं सब कैडर ही होती हैं। अच्छा, तो I P R P का काम क्या होता है? देखिए, एक आपने सुना होगा आई सी आर पी होती है, तो आई सी आर पी जो होती है वो गांव-गांव में जाती है, समूह बनाने के लिए बनाकर चली आती है। I P R P का काम होता है गांव-गांव जाकर उन समूहों को अच्छे से संचालन करवाना, उनको समूह के बारे में जानकारी देना, जो चीज़ें समझ में नहीं आती दीदी लोग को बताना, उनके कार्य, उनके उत्तरदायित्व, समूह का रजिस्टर कैसे लिखना है, समूह का संचालन कैसे करना है, फंड कैसे मिलेगा, फॉर्म भरवाना, समूह सखी से मिलकर कार्य करना है, बैंक सखी से मिलकर कार्य, समूहों को चलवाने का काम जो होता है वो I P R P की जिम्मेदारी होती है। इनको कई सारी ग्राम पंचायतें दी जाती हैं और ये जो कैडर होती है ये सी एल एफ की कैडर होती है, क्लस्टर की कैडर होती है। तो क्लस्टर में ये इनको नौकरी मिलती है और ये उसमें कार्य करती हैं। अब बात करेंगे कि इनका कार्य तो समझ में आ गया, लेकिन अगर इनका चयन होगा तो कैसे क्या करना होगा। इसके लिए आपको एक ऑफलाइन फॉर्म ब्लॉक पर जाकर ही मिलेगा। ब्लॉक पर अपने जाएंगे, nrlm ऑफिस में जाकर बी एम एम से मिलेंगे, वहाँ पर I P R P के फॉर्म आपको लेना है। जो डॉक्यूमेंट लगेंगे वो लगाना है। डॉक्यूमेंट आपके यही है, फ़ोटो लगेगा, पढ़ाई लिखाई लगेगी। तो पढ़ाई लिखाई कम से कम इंटर पास मांगी जाती है। इंटर पास हैं आप, गणित का अच्छा ज्ञान हो, हिंदी का ज्ञान हो और साथ ही जो एंड्रॉयड मोबाइल है वो आप अच्छे से चला पाती हो, क्योंकि सब कुछ ऐप पर काम करना होता है, इसलिए एंड्रॉयड मोबाइल चलाना आपको आना चाहिए। तो ये इस तरह से पढ़ाई लिखाई का डॉक्यूमेंट है। स्कूल इंटर का मतलब दोनों का लगेगा, चाहे आपने इंटर किया हो चाहे बी ए जो भी किया हो, कम से कम इंटर हो, हाई स्कूल से लेकर वो सारे डॉक्यूमेंट लगेंगे। आपका बैंक का पासबुक का फोटोकॉपी, आधार कार्ड, यही सब लगता है। फॉर्म फिल करके आपको वहाँ जमा कर देना है। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर वो तो वहाँ भरा ही जाएगा फॉर्म पे, तो उसी पे आपको कॉल की जाएगी जब आपका एग्ज़ाम होना होगा। एग्ज़ाम होने के बाद आप अगर एग्ज़ाम में अच्छा नंबर लाती हैं तो फिर इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा और जब इंटरव्यू आपका कंप्लीट हो जाएगा, पास कर जाएंगी, तभी आपको ड्रा के माध्यम से एक कोई क्लस्टर में नियुक्ति दी जाएगी। और ध्यान रखिएगा कि क्लस्टर के लिए मतलब पर्ची के द्वारा ड्रा होता है, आपको अपने क्लस्टर में नौकरी नहीं मिलेगा, आपको दूसरे क्लस्टर में नौकरी मिलेगी, क्योंकि अपने ही क्लस्टर में काम नहीं दिया जाता है। ठीक है, इस प्रकार से आपको अपने गांव के आसपास कोई दूसरा क्लस्टर दिया जाएगा। और इसमें यह भी है कि अगर आपको बाहर भेजा जाए तो वहां जाने के लिए आप इच्छुक होनी चाहिए, ऐसा ना हो कि कोई रोक टोक हो। तो इस प्रकार से चयन होगा। इसके लिए मैंने पहले से ही कई सारी वीडियो अपलोड कर रखी हैं कि I P R P के एग्ज़ाम में कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं और इंटरव्यू में किस प्रकार से पूछा जाता है प्रश्न वगैरह, कैसा इंटरव्यू होता है, वो भी आपको ऊपर आई बटन में लास्ट में एंड स्क्रीन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वीडियो जरूर देखिएगा। अब बात करेंगे कि I P R P का मानदेय कितना होता है। तो देखिए, समूह में फिक्स मानदेय नहीं होता है, लेकिन महीने का I P R P दस से पंद्रह हज़ार या इससे ज़्यादा भी कमा लेती हैं, क्योंकि उनको एक नहीं कई सारी ग्राम पंचायतें दी जाती हैं और इनका मानदेय दस हज़ार से कम तो नहीं बन पाता, इससे ज़्यादा ही बन जाता है। तो फिलहाल यही बताया जाता है, काम आधारित मानदेय मिलता है, अच्छा खासा मानदेय बनता है। अब हम आपको बताएंगे कि I P R P का जो फॉर्म है उसे जो भरने की एज क्या होनी चाहिए। तो यहाँ पर जो एज बताई जा रही है वो कम से कम आपकी अट्ठारह वर्ष और अधिक से अधिक आपकी पैंतालीस वर्ष होनी चाहिए। अब बात करेंगे कि कौन दीदी I P R P में फॉर्म भर सकती है। तो देखिए, यदि आप समूह से जुड़ी हैं, आपका समूह में अच्छा खासा लेन देन है, पंचसूत्र का पालन कर रही हैं और आपका समूह जो है कम से कम जो है पुराना होना चाहिए। छः महीना पुराना है तो अच्छी बात है, एक दो साल का एक्सपीरियंस भी इसमें मांगते हैं, ठीक है। आ, मैंने पिछली वीडियो में खूब फुल डिटेल में समझाया है, उसको उस पर आप क्लिक करके लिंक पे ज़रूर देखिएगा चैनल पे जा कर के। तो इसमें एक दो साल का अनुभव भी मांगते हैं। समूह सखी जैसे हो गई या और कोई कैडर हैं तो वो इसमें वरीयता पाती हैं, उनको पहले लिया जाता है यदि वो अच्छा कार्य कर रही हैं अपने समूह में। समूह सखी हो गई, बीके हो गई, चाहे समूह की बीके चाहे ग्राम संगठन की बीके, इनको वरीयता मिलती है। और आपको समूह के कोई रजिस्टर लिखने का अगर अनुभव है तो आपको इसमें वरीयता मिलेगी, ठीक है। तो समूह के रजिस्टर लिखने का अनुभव होना चाहिए क्योंकि ये सारा काम I P R P का भी रहता है। और इसी के साथ में आपका समूह जो है वो ग्राम संगठन में जुड़ा होना चाहिए और वो जो ग्राम संगठन आपका है वो सी एल एफ में भी जुड़ा होना चाहिए, तभी आप इसमें आवेदन कर पाएंगी, अन्यथा आप इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगी, ठीक है। तो ये सारी जानकारी आपको बना के रखनी है कि आपका समूह ग्राम संगठन में जुड़ा है या नहीं। और यदि आपके गाँव में ग्राम संगठन नहीं है तो आसपास के गाँव में ग्राम संगठन होगा, अपना समूह आप उस ग्राम संगठन में जुड़वा सकती हैं। ब्लॉक जाके बी एम एम से बात करके, ग्राम संगठन के अधिक पद, जो पदाधिकारी होते हैं उनसे बात करके। तो ये सारी प्रक्रियाएं हैं जो कि आपको करी होनी चाहिए। इस प्रकार से आप आवेदन कर पाएंगी। और चयन जो है लिखित परीक्षा इंटरव्यू के माध्यम से होना है। बहुत दीदी इसमें आवेदन करेंगी और समूह में बहुत दीदियां जुड़ी होती हैं, आवेदन भी होते हैं। अब हम आपको बताएंगे कि ये जो मैं वीडियो बनाई हूँ ये कहाँ आवेदन हो रहे हैं। तो ये लखीमपुर खीरी में आवेदन हो रहे हैं। यहाँ पर जो है I P R P और clf book keeper का आवेदन हो रहा है। और एक ब्लॉक में चार क्लस्टर होते हैं और चार क्लस्टर में एक एक क्लस्टर में एक एक I P R P और एक एक C L F book keeper यानी कि मास्टर बुक कीपर के पद होते हैं, एक क्लस्टर में एक एक, ठीक। तो इस प्रकार से एक एक ब्लॉक में चार I P R P के पद हैं, चार C L F book keeper के पद हैं। तो आपके ब्लॉक पर आपके ज़िले में आवेदन हो रहे हैं या नहीं, ये आपको खुद पता करना होगा। अपने ब्लॉक पे आप जानकारी कर लें, यदि वहाँ पर पद खाली हैं, आवेदन हो रहे हैं तो आप आवेदन कर पाएंगी। तो इसी तरह की समूह से रिलेटेड जानकारी आपको मिलती रहेगी। वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।